Hi guys, welcome you all in engineer Sahil ka Gyan and welcome back in IoT playlist। आज हम बात करने वाले हैं M2M। नाम से पता चलता है मशीन टू मशीन काम होगा। इसका मीन्स ये हो रहा है मशीन टू मशीन है तो ह्यूमन इंटरेक्शन नहीं होती है। ह्यूमन इंटरेक्शन नहीं है तो AIML use आता होगा बाई चांस। चलो थोड़ा पढ़ते हैं। तो देखो, it is a direct communication system between the device using a wired and wireless communication channel without any human interaction. It collects the data and share it with the other connected device. तो ये डेटा को कलेक्ट करने का मेन काम M2M का एक चीज़ समझ में आती है कि ये डेटा कलेक्ट करने का काम आता है, साथ ही साथ ये शेयर करेगा उस डेटा को with other devices, like controlling electronic devices like fan and bulb using the Bluetooth from the smartphone. तो अपन क्या कर रहे हैं, ब्लूटूथ को यूज करके, यानी कि ब्लूटूथ यूज कर रहे हैं तो स्मॉल रेंज की बात हो रही है, यानी घर में बैठा बैठा मैं मेरे मोबाइल के थ्रू फ़ैन और बल्ब को कंट्रोल कर पा रहा हूँ, तो ये अपन M2M के थ्रू करेंगे। लेकिन ओवर the internet मैं घर के बाहर निकल गया हूँ, सिटी के बाहर निकल गया हूँ, अब मुझे मेरे घर पर फ़ैन और बल्ब को कंट्रोल करना है तो मैं क्या यूज करूँगा, मैं यूज करूँगा IoT, क्योंकि उसमें इंटरनेट यूज करना पड़ेगा, क्योंकि वो सारा डेटा क्लाउड पर स्टोर किया जाएगा, तो उसमें हमें IoT लगती है, बट स्मॉल रेंज के अंदर अपन M2M use करते हैं। यानी कि एक चीज़ समझ में आती है कि IoT को M2M की नीड है, बट M2M को IoT की नीड नहीं है। इससे ये स्पष्ट होता है कि M2M को इंटरनेट की नीड नहीं है, बट IoT को अपना इस तरह का अचीव गोल करने के लिए M2M का कॉन्सेप्ट उठाना ही पड़ता है। ठीक है, समझे। अब M2M के protocols, area network and gateway के बारे में देखते हैं। तो बात करूँ M2M gateway की, तो देखो इसका यूज करते हैं। गेटवे क्या है, दरवाज़ा खोलना। तो क्या करता है, it enables the communication between the remote M2M area network, ठीक है, and M2M gateway are used. यानी कि between the remote area networks upon communicate करने के लिए गेटवे यूज करते हैं। ठीक है, यहाँ से M2M node या फिर आप बोल सकते हो कि M2M area network या M2M protocol, यहाँ पे काफ़ी सारे M2M node जिसको अपन यहाँ से डेटा भेजते हैं और ये यहाँ से इसके थ्रू होते हुए, इन तीनों के थ्रू होते हुए राउटिंग करके राउटर के पास जाता है। ठीक है, तो इस तरह से अपन क्या करते हैं, M2M gateway use करते हैं। तो इसके अंदर एक नोड यूज किया है, यहाँ पे मल्टीपल नोड होंगे, मल्टीपल होंगे तो ये तीनों एक और बार बन जाएंगे। वही native protocol, protocol translation, then proxy, then आपकी राउटिंग हो जाएगी। अब M2M area network या M2M protocol कौन कौन से होते हैं, तो देखो एक तो मैंने अभी एग्जांपल दिया है ऊपर आपको, ब्लूटूथ स्मॉल रेंज की तरह, ठीक है, स्मॉल रेंज होगी तो ब्लूटूथ यूज़ कर लेते हैं घर के अंदर। उसी प्रकार जैसे zigbee होता है और 802.50.4 होता है, एक 6LoWPAN होता है, M buses होती है, वायरलेस M बस भी होती है, UWB होता है, मोड बस होती है और Z वे होता है। तो अगर आपसे कई बार पूछ ले कि M2M area network बताओ या M2M protocol बताओ, तो ये आप डिफाइन कर सकते हो आराम से। ठीक है, और मैं आने वाली वीडियो में भी zigbee या कई चीज़ों को मैं डिफाइन करूँगा, इन लास्ट प्लेलिस्ट के लास्ट में बताई जाएगी ये सब चीज़ें, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया गेटवे का कॉन्सेप्ट। अब देखो इस नोड का थोड़ा सा एक्स्ट्रा मैं और पढ़ लेता हूँ। तो देखो since the non IP based protocol, because M2M क्या होता है, पॉइंट टू पॉइंट वर्क करता है, सबको पता है पॉइंट टू पॉइंट यानी मशीन टू मशीन काम करता है, तो IP address की तो बात ही नहीं होती। इसलिए यहाँ पे बोला है कि since non IP based protocol are used in M2M area network, the M2M node within a one network can't communicate with node in the external network, यानी कि बाहरी नेटवर्क के साथ आपका M2M node communicate नहीं कर सकता है, केवल उस मशीन का दूसरी मशीन से ही कनेक्शन है। यानी इस नोड का आपका इससे कनेक्ट होके इस राउटिंग से, अब दूसरा नोड यूज करोगे तो दूसरा ये तीनों एक और बन जाएंगे यहाँ पर, ठीक है, तो उससे कनेक्ट है, आपस में ये दोनों कनेक्ट नहीं हो पाएंगे, ये इसका कहने का अर्थ है। ऑलराइट, तो वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, आपको M2M समझ में आ गया। नेक्स्ट वीडियो में मैं दोबारा M2M बताऊंगा ढंग से, एंड IoT और M2M में डिफरेंस और सिमिलैरिटीज़ देखेंगे। सो जय हिंद जय भारत, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ में।